मेरे प्यारे देश वाशियों, नमस्कार! विश्व के सबसे बड़े और जीवन्त लोक तंत्र के आप सभी नागरिकों को देश के बहतरवें गड़तंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर हार्दिक बठाई। विविदिताओं से सम्रद्व हमारे देश में अनेक तेवहार मनाई जाते हैं। परंतु हमारे राश्टियों तेवहारों को सभी देशवासी राश्र प्यम की भावना के साथ मनाते हैं। गड़तंत्र दिवस का राश्ट्री पर भी हम पूरे उत्सा के साथ मनाते हुए अपने राश्ट्री एद्वज तता सम्विधान के प्रती सम्मान वा आस्था व्यक्त करते हैं। आज का दिन देश विदेश में रहने वाले सभी भारतियों के लिए बहुत महत्पूर हैं। खांकित, नियाय, स्वतंदता, समता और बंदता के जीवन मूल हम सब के लिए पुनीत आदर्स हैं। यह उम्मीद की जाती है कि केवल शासन की जिम्मेदारी निभाने वाले लोग ही नहीं बलकि हम सभी सामान नागरिक पी इन आदर्सों का द्रड़ता वा निस्ठा पूरवक पालन करें। लोग तंद्र को आधार प्रदान करने वाली इन चारों अवधार्णाओं को संभीधान के आरंब में ही प्रमुक्ता से रखने का निर्णे हमारे प्रुवद संभीधान निर्माताओं ने बहुत सोच समझ कर लिया था। इनी आधर्सों ने हमारे स्वतंतता संग्राम को भी दिशा प्रदान की थी। को एक सूत्र में पिरोने का काम किया। मैं सोचता हूँ कि हम सब को अतीत में और भी पीछे जाकर यह जानने का प्रियास करना चाहिए कि यही मूल्य हमारे राष्ट निर्माताओं के लिए आधर्स क्यों बने। इसका उत्तर इसपस्ट है कि अनाधी काल से यह धर्ती और यहां की सब्वता इन जीवन मूल्यों को संजोती रही है। नियाय, स्वतंदता, समता और बंदुता हमारे जीवन दर्सन के सास्वत सिध्धान्त है। इनका अनवरत प्रवाह हमारी सब्वता के आरंब से ही हम सब के जीवन को सम्रद करता रहा है। हर नई पीड़ी का यह धायत है कि समय के अनरूप इन मूल्यों की सार्थकता इस्थापित करे। हमारे स्वतंता से नानियों ने यह धायत अपने समय में बख खुबी निभाया था। उसी प्रकार आज के संदर्व में हमें भी उन मूल्यों को सार्थक और उप्योगी बनाना है। इनी सिद्धांतों से आलोकित पत पर हमारी विकास यात्रा को निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। मेरे प्यारे देशवासियों, इतनी विशाल आवादी वाले हमारे देश को खाद्यान एवं डेरी उत्पादों में आत्मे निर्भर बनाने वाले हमारे किशान भाई बहनों का सभी देशवासी हिर्दैस से अविनंदन करते हैं। विपरीत प्राकृतिक परिस्तियों, अनेक चुनोतियों और कोविट की आपदा के बाबजूद हमारे किशान भाई बहनों ने क्रसी उत्पादन में कोई कमी नहीं आने दी। ये करतग देश हमारे अनदाता किसानों के कल्यान के लिए पूनतिया प्रतिवद्ध है। जिस प्रकार हमारे परिस्रमी किसान देश की ख़द सुरक्षा को सुनिश्चित करने में सफल रहे हैं, उसी तरह हमारी सेनाओं के बहादुर जवान कठोरतम परिस्तितियों में देश की सीमाओं की सुरक्षा करते रहे हैं। लद्दाक में स्थित, सियाचन वा गल्वान घाटी में माइनस पचास से साथ डिग्री सेंटिग्रेट ताप मान में सबकुष जमा देने वाली सरदी से लेकर जैसल मेर में पचास डिग्री सेंटिग्रेट से ऊपर के ताप मान में जुलसा देने वाली गर्मी में धर्ती, आ पर हम सभी देशवासियों को गर्व है. खाद्य सुरक्षा, सैन सुरक्षा, आपदाओं तता बीमारी से सुरक्षा, एवं विकास के विभिन छेत्रों में हमारे विज्ञानकों ने अपने योगदान से रास्ट्रिय प्रयासों को शक्ती दी है. अंतरिक्ष से लेकर खेत खलियानों तक, सिक्षन संस्थानों से लेकर अस्पतालों तक विज्ञानक समदाय ने हमारे जीवन और काम काज को बेतर बनाया है. दिन रात परिस्रम करते हुए कोरोना वाइरस को डीकोड करके तथा बहुत कम समय में ही वैक्सीन को विक्सित करके हमारे विज्ञानकों ने पूरी मानवता के कल्यान हेतू एक नया इतिहास रचा है. देश में इस महामारी पर काबू पाने में तथा विक्सित देशों की तुलना में मृत्युदर को सीमित रखपाने में भी हमारे विज्ञानकों ने डाक्टरों प्रशासं तथा अन्य लोगों के साथ मिलकर अमूल योगदान दिया है. इस प्रकार हमारे सभी किसान, जवान और वज्ञानिक विसेश बधाई के पात्र हैं और कृतक राष्ट गणतंत्र दिवस के सुब आवसर पर इन सभी का अविनंदन करता है. प्यारे देशवाशियों, पिछले वर्ष जब पूरी मानवता एक विकराल आपदा का सामना करते हुए ठहर सी गई थी, उस दोरान मैं भारती संभीधान के मूल तत्वों पर मनन करता रहा. मेरा मानना है कि बंदुता के हमारे संभाइदानिक आदर्स के बल पर ही इस संकट का प्रभावी डंग से सामना करना संभव हो सका है. कोरोना वाइरस रूपी सत्रू के सम्मुख देशवासियों ने परिवार की तरह एक जुठो कर अनुकरनी त्याग, सेवा और बलिदान का परिचे देते हुए एक दूसरे की रक्षा की है. मैं यहाँ उन डाक्टरों, नर्सों, स्वास्त कर्मियों, स्वास्त सेवाओं से जुड़े प्रसासकों और सफाई कर्मियों का उलिख करना चाहता हूँ, जिन्नों ने अपनी जान जोकिम में डाल कर पीड़तों की देख बाल की है. बहुतों ने तो अपने प्रान भी गमा दिये. इनके साथ साथ इस महमारी ने देश के लगबग डेड़ लाक नागरिकों को अपनी चपेट में ले लिया. उन सभी के सोख संतप्त परिवारों के प्रती मैं अपनी संबेदना प्रकट करता हूँ. कुरोना के मोर्चे पर अग्रिम पंक्ती के योद्धाओं के रूप में हमारे साधारन नागरिकों ने असाधारन योगदान दिया है. आने वाली पीरियों के लोग जब इस दोर का इतियास चानेंगे तो इस आकस्मिक संकट का जिस सहस के साथ आप सब ने सामना किया है उस कोलिक चुनोतियों के कारण कोविट से बचाओ के उपाय करना हम सब के लिए कहीं अधिक चुनोती भरा काम था। चुनोतियों के बाबजूद इस वाइरस के प्रकोप पर काबू पाने में हम काफी हद तक सफल रहे हैं। इस गंभीर आपदा के बाबजूद हमने अने अन हो गया था। लेकिन हमारे संस्थानों और सिक्षकों ने नई टेक्नोलाजी को सीगरता से अपना कर यह सुनिश्चित किया कि विद्यार्थियों की सिक्षा निरंतर चलती रहे। बिहार जैसी घनी आवादी वाले राज तता जम्मो कस्मीर वा लद्दाग जैसे दुरगम वा चुनावती भरे चेत्रों में स्वतंत्र, निस्पक्ष और सुरक्षित चुनाव संपन्न कराना हमारे लोकतंत्र एवं चुनावायों की सरहानी उपलब्दी रही है। टेक्नोलाजी की सहयता से नियाई पालिका ने नियाई उपलब्द कराने की प्रक्रिया जारी रख यह तरीका कारगर सिद्ध हुआ तता अर्थ ब्यवस्ता में फिर से मजबूती के संकेत दिखाई देने लगे हैं। हाल ही में दर्ज की गई GST की रिकार्ड ब्रदी और विदेशी निवेश के लिए आकरशक अर्थ ब्यवस्ता के रूप में भारत का उभरना तेजी से हो रही हमारी एकोनोमिक रिकावरी के सूचक हैं। सरकार ने मध्यम और लगू द्योगों को प्रोचसाहित किया है। आसान रिंड प्रदान करके उद्यम सीलता को बढ़ावा दिया है और ब्यापार में इनोवेशन को प्रेज़ करने के लिए अनेक कदम उठाए है। मेरे प्यारे देषवास्यों, विकदवर्स की बिपरीत परिस्टितियों ने हमारे उन संसकारों को जगाया है जो हम लोगों के हृर्दे में सदा से विद्यमान रहे हैं। समय की मांग के अन्रूप हमारे देशवासियों ने हर छेतर में अपनी छमताओं का प्रदर्सन किया और खुद से पहले दूसरों के हित को प्रात्मिक्ता दी. समस्त मानवता के लिए सानभूती, सेवा और बंदुता की इन गहरी भावनाओं ने ही हजारों बरसों से हमें एक जुट बनाई रखा है. हम भारत वासी मानवता के लिए जीते भी हैं और मरते भी हैं. इसी भारती आदर्स को महानकवी मैतली शरण गुप्त ने इन शब्दों में व्रक्त किया है. उसी उदार की सदा सजीव कीर्ती कूजती तथा उसी उदार को समस्त स्रस्टी पूजती अखंड आत्म भाव जो असीम विश्व में भरे वही मनुस है कि जो मनुस के लिए मरे. मुझे विश्वास है कि मानो मात्र के लिए असीम प्रेम और वलिदान की ये भावना हमारे देश को उन्नती की सिखर तक ले जाएगी मेरे विचार में सन 2020 को सीख देने वाला वर्स मानना चाहिए पिछले वर्स के दौरान प्रकृती ने बहुत कम समय में ही अपना स्वक्ष और निर्मल स्वरूप फिर से प्राप्त कर लिया था ऐसा साफ सुत्रा प्राकृतिक संदर बहुत समय के बाद देखने को मिला इस प्रकार प्रकृती ने ये इसपस्ट संदेश दिया कि छोटे छोटे प्रियास केवल मजबूरी नहीं बलकि बड़े प्रियासों के पूरक होते हैं मुझे विश्वास है कि भविश्व में इस तरह की महामारियों के खत्रे को कम करने के उद्देश से जलवाईव परिवर्तन के मुद्दे को विश्व इस तर पर प्राथमिक्ता दी जाएगी मेरे प्यारे देशवासियों आपदा को आवसर में बदलते हुए प्रधान मंत्री ने आत्मे नर्बर भारत अवियान का आवाहन किया हमारा जीवन्त लोकतंत्र हमारे करमठ वा प्रितिवावान देशवाशी विसेश कर हमारी युवावादी आत्मिन नर्बर भारत की नर्माण के हमारे प्रयासों को उर्जा प्रदान कर रहे हैं बस्तुओं और सेभाओं के लिए हमारे देशबासियों के मांग पूरा करने के घरेलू प्रयासों दारा तथा इन प्रियासों में आधुनिक टेक्नोलाजी के प्रियोग से भी इस अभियान को शक्ती मिल रही है इस अभियान के तहट माइक्रो, इस्माल और मीडियम इंटरप्राइस को बढ़ावा दे कर तथा इस टार्ट अप इको सिस्टम को और अधिक मजबूत बनाकर आर्थिक विकास के साथ-साथ रोजगार उत्पन करने के भी कदम उठाए गए है आत्म निर्बर भारत अभियान एक जन अंदोलन का रूप ले रहा है यह अभियान हमारे उन रास्टिय संकल्पों को पूरा करने में भी सहायक होगा जिने हमने नए भारत की परिकल्पना के तहत देश की आजादी के 75 वर्स तक यानि सन 2022 तक हासिल करने का लक्ष रखा है हर परिवार को बुनियादी सुविधाओं से युक्त पक्का मकान दिलाने से लेकर किसानों की आयको दुगना करने तक ऐसे महतपूर लक्षों की तरफ बढ़ते हुए हम अपनी आजादी की 75 वी बर्स गांट के एतियासिक पड़ाओं तक पहुँचेंगे नए भारत के समावेशी समाज का निर्मान करने के लिए हम सिक्षा, स्वास्त, पोशाहार, वंचित बर्गों के उत्थान और महिलाओं के कल्यान पर विसेस बल दे रहे हैं हमारी आइमानता है कि बिपरीद परिस्तितियों से कोई न कोई सीख मिलती है उनका सामना करने से हमारी शक्ति वो आत्म विश्वास में ब्रद्दी होती है इस आत्म विश्वास के साथ भारत ने कई छेत्रों में बड़े कदम उठाये हैं पूरी गती से आगे बढ़ रहे हमारे आर्थिक सुधारों के पूरक के रूप में नए कानून बना कर क्रशी और स्रम के छेत्रों में ऐसे सुधार किये गए हैं जो लंबे समय से अपेक्षित थे आरंब में इन सुधारों के विशह में आशंकाय उत्पन हो सकती है परंथु इसमें कोई संदेह नहीं है कि किसानों के हित के लिए सरकार पूरी तरह समर्पित है सुधारों के संबंद में सिक्षा के छेत्र में किये गए ब्यापक सुधार उलेख नहीं है ये सुधार भी लंबे समय से अपेक्षित थे ये भी क्रसी एवं स्रम सुधारों के समान ही महतपूर है लेकिन कहीं अधिक बड़ी संख्या में लोगों के जीवन को सीधे प्रभावित करने वाले हैं 2020 में घोशित राश्ट्री सिक्षा नीती में प्रद्योगिकी के साथ साथ परमपरा पर भी जोड़ दिया गया इसके द्वारा एक ऐसे नए भारत की आधार्शिला रखी गई है जो अंतर राश्ट्री मंच पर ज्ञान केंदर के रूप में उभरने की आकांचा रखता है नई सिक्षा पड़ाली विद्यार्थियों की आंतरिक प्रतिभा को विक्सित करेगी और उन्हें जीवन की चुनोतियों का सामना करने में सक्षम बनाएगी सभी छेत्रों में संकल्ब और दर्ड़ता के साथ आगे बढ़ते जाने के अच्छे परणाम सामने आ रहे हैं अर्थिक मंदी थोड़े समय के लिए ही रही अब हमारी अर्थ ब्यवस्ता पुना गतिशील हो गई है आत्मे नर्बर भारत ने कोरोना वाइरस से बचाव के लिए अपनी खुद की वैक्सिन भी बना ली है अब विशाल पैमाने पर टीका करन का जो अवियान चल रहा है व अपनी तरह का सबसे बड़ा प्रकल्प होगा इस प्रकल्प को सफल बनाने में प्रशाशन एवं स्वास्थ सेवाईं से जुड़े लोग पूरी तत परता से कारिरत हैं मैं देशवासियों से आग्रे करता हूं कि आप सब दिशा निर्देशु के अनृप अपने स्वास्त के हित में इस वैक्सीन रूपी संजीवनी का लाव अवस उठाएं और इसे जरूर लगवाएं आपका स्वास्त ही आपकी उन्नती के रास्ते खोलता है आज भारत को सही अर्थों में फार्मेसी अब दे वर्ल्ड कहा जा रहा है क्योंकि हम अनेक देशों के लोगों की कराते रहे हैं अब हम वैक्सीन भी अन्न देशों को उपलब्द करा रहे हैं मेरे प्यारे देशवासियों पिछले साल कई मोर्चों पर अनेक चुनोतिया हमारे सामने आई हमें अपनी सीमाओं पर विस्तारवादी गतिविदियों का सामना करना पड़ा लेकिन हमारे और जावानों के प्रति कृतग हे हाला कि हम शान्ती के लिए अपनी पृतिवध्डता पर अटल है फिर भी हमारी थल सेना वाय सेना और नो सेना हमारी सुख्षा के विरुद्ध किसी भी दुश्धास को विफल करने के लिए पूरी तैयारी के साथ तहनात हैं परते परिश में अपने रास्ट्रिय हेतों की रक्षा करने के लिए हम पूरी तरह सक्षम हैं. भारत के सुद्रड और सिध्धांत परक रवये के विषय में अंतर रास्ट्रिय समुदाय भली भाती आउगत है. भारत प्रगती के पत पर आगे बढ़ते हुए विश्व समुदाय में अपन सम्चित स्थान बना रहा है. पिछले कुछ वर्सों में भारत का प्रभाव छेत्र और अधिक बिस्त्रित हुआ है. तथा इसमें विष्व के व्यापक छेत्र सामिल हुए हैं. जिस असाधारन समर्थन के साथ इस वर्स भारत ने आश्थाई सदस के रूप में सुरक्षा परिशद में प्रवेश किया हुए है इस बढ़ते प्रभाव का सुचक है. विष्व इस्तर पर राजनेताओं के साथ हमारे सम्मंधों की गेराई कई गुना बढ़ी है. अपने जीवंत लोक तंतर के बल पर भारत ने एक जिम्मेदार और विष्वस निये राश्ट के मैंने यह पहले भी कहा है और मैं आज पुना इस बात को दुरहूंगा कि राश्ट पिता महत्मा गांदी के जीवन और विचारों पर मनन करना हमारी दिंचरिया का हिस्सा होना चाहिए. हमें हर संभव प्रयास करना है कि समाज का एक भी सदस, दुखी या अभाव ग्रस्त न रह जाए. समता हमारे गणतंत्र के महान यग का वीज मंत्र है. सामाजिक समता का आदर्स प्रतेग व्यक्ती की गरिमा सुनिश्चित करता है. जिसमें हमारे ग्रामबासी, महिलाएं, अनसूचित जाती वा जन जाती सहित. अप एक्षाक्रत कमजोर वर्गों के लोग, द और पीछे रह गए लोगों की सायता सुनिश्चित करने के हमारे सम्बाइदानिक दाईत्यों को इसपस्ट करता है. सानभूती की भावना परोपकार के कारियों से ही और अधिक मजबूत होती है. आपसी भाईचारे का नईतिक आदर से ही हमारे पत प्रदर्सक की रूप मे हमारी भावी सामूहिक यात्रा का मार्ग प्रसस्त करेगा. हम सब को सम्बाइदानिक नईतिक्ता के उस पत पर निरंतर चलते रहना है जिसका उलेक बावा साहब डक्टर भीमराव आमबेटकर ने 4 नवंबर 1948 को सम्बाइदान के प्रारूप को पुस्तत करते समय सम्बाइ सभा के अपने भाषन में किया था, उन्होंने इसपश्ठ किया था कि सम्बाइदान एक नाइतिक्ता का आर्थ है सम्बाइदान में निहित मूलियों को सर्वो पर मानना. मेरे प्यारे देश-पासियों हमारे गळ तंतर की इस्थापना का उत्सो मनाने के इस उसर पर मेरा बिदेशों में बसे अपने बाई बहनों की तरब भी जा रहा है। प्रवासी भारतीय हमारे देश का गवरव हैं। दूसरे देशों में बसे भारतियों ने विभिन्य चेत्रों में काम्याबी हासल की है। उनमें से कुछ लोग राजनाइतिक नेतर्त के उच्छ इस्तर तक पहुँचे हैं और अनेक लोग विज्ञान, कला, सिक्षा, समासेवा और व्यापार के छेत्रों में बहुमों लियोगदान कर रहे हैं। आप सभी प्रवासी भारतिये अपनी वर्तमान कर्म भूमी का भी गौरव बढ़ा रहे हैं। आप सब के पूर्बजों की भूमी भारत से मैं आपको गणतंत्र दिवस की हारदिक्षव कामनाय देता हूं। हमारे ससस्त्र बलों, आर्द सैनिक बलों और पुलिस के जवान प्राया आपने परिवार जन से दूर रहते हुए तेवहार मनाते हैं। उन सभी जवानों को मैं बिसेश बधाई देता हूं। मैं एक बार फिर आप सभी देश बासियों को गणतंत्र दिवस की शुब कामनाय देता हूं। धन्यवाद, जय हिंद।